नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे pyorrhoea की, जो कि बहुत कॉमन समस्या है। दस में से मेरा ख्याल दो लोगों को यह होती होगी। बताएंगे आपको ठीक करने की दस कारगर होम्योपैथिक दवाएं, क्योंकि इसका और कोई इलाज नहीं है। होम्योपैथी में बड़ा अच्छा ट्रीटमेंट है। बताएंगे आपको दस कारगर होम्योपैथिक दवाएं pyorrhoea को ठीक करने की या periodontitis को ठीक करने की। pyorrhoea और periodontitis एक ही चीज़ होता है, एक ही बात होती है। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं pyorrhoea होता क्या है। pyorrhoea साथियों आपके गम्स की वो कंडीशन होती है या वो कंडीशन में फिर वो सिम्टम आते हैं जब आपका जो गम्स में बोन्स होती हैं और टिश्यू होते हैं वह डिस्ट्रॉय होने लगते हैं इन्फेक्शन के कारण बैक्टीरिया के, और बैक्टीरिया का नाम है pyorrhoea एल्वियोलाइटिस। जब यह बैक्टीरिया आपके गम्स को नुकसान पहुंचाता है, आपके बोन्स को डिजेनरेट करने लगता है, उस स्थिति को pyorrhoea या periodontitis कहते हैं। यह एक थोड़ी चिंतामयी कंडीशन होती है क्योंकि इसमें आपको पस का डिस्चार्ज होने लगता है, ब्लड का डिस्चार्ज होने लगता है, बदबू आने लगती है, और सबसे बड़ी बात आपके जो टीथ के अंदर का पूरा सिस्टम है जो उसको रोके हुआ है उसको डिस्ट्रॉय होने लगता है। तो यह एक समस्या होती है। बताएंगे इसको ठीक कर, करने की आपको दवाएं। जान लेते हैं साथियों इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। सिम्टम्स साथियों आप सब समझते होंगे, मसूड़ों से खून आना, मसूड़ों से पस आना, मसूड़ों में दर्द होना, दांतों का हिलना, यह सब जो समस्याएं होती, मुंह से बदबू आना, दांतों से पस का डिस्चार्ज होना, दांतों से ब्लड का डिस्चार्ज होना यानी गम से, तो यह सब जो समस्याएं होती हैं यह सब pyorrhoea का कारण होती हैं। मेन तीन चार बातें ही होती हैं कि पस आ रहा है आपके मसूड़ों से, ब्लड आ रहा है, बदबू आ रही है और पेन हो रहा है और सूजन है, लाली है। यह सिम्टम्स हैं तो आपको pyorrhoea की संभावना पूरी है। कारण साथियों, कारण के लिए आपको दो बातें समझनी पड़ेंगी साथियों, दो टर्म्स, एक होता है gingivitis, एक होता है periodontitis. gingivitis इस पूरी बात की शुरुआत होती है, यानी pyorrhoea से पहले की स्थिति होती है जब आपके गम्स में inflammation हो जाता है, सूजन हो जाती है मसूड़ों में, लेकिन वो इतने अंदर तक मसूड़ों में नहीं जाती कि आपकी हड्डी को नुकसान पहुंचाए, तो वो हो गया gingivitis. लेकिन जब वही सूजन आपकी हड्डी तक जाने लगती है दांतों की और हड्डियों को और मस्कुलर टिश्यू को डिस्ट्रॉय करने लगती है, उस स्थिति को periodontitis या pyorrhoea कहते हैं।
pyorrhoea की शुरुआत साथियों पहले plaque फॉर्मेशन से होती है। आपका इसके ऊपर एक लेयर दांतों पे बनती है जिसको आप बार बार ब्रश करके हटाते हैं, लेकिन वो बनती जाती है, लेकिन वहाँ तक वो gingivitis होती क्यूरेबल है। उसके बाद फिर यह लेयर जो होती है, यह जो plaque लेयर होती है, यह जो है कैलकुली के फॉर्म में, टाटार के फॉर्म में आपके बड़े अंदर तक डिपॉजिट हो जाती है। वह थोड़ी अनकंट्रोलेबल सिचुएशन होती है और यह ही pyorrhoea और periodontitis होती है। जब आपके कैलकुली दांत में बन जाते हैं, यानी कि हार्ड टाटार आपके इकट्ठा हो जाता है दांतों में, पथरी छोटे छोटे कणों के फॉर्म में, और वह आपको तकलीफ करता है। उसके नीचे बैक्टीरिया ग्रो करता है जो आपके बोन्स को ख़राब करने लगता है दांतों की। यह ही pyorrhoea होता है। लेकिन समस्या है तो उसका इलाज है। पहला इलाज तो आप ही को करना है कि अपने दांतों की सफाई रखें, डेंटल हाइजीन रखें, जो बहुत बड़ा कॉज है pyorrhoea का, वो आप ध्यान रखें। बाकी हम आपको इसको ठीक करने की दस कारगर होम्योपैथिक दवाएं बताएंगे जो आपको लाभ देंगे। दवा बताने से पहले साथियों बता दें, यह दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं। कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे न लीजिएगा। बताते हैं साथियों आपको pyorrhoea को ठीक करने की Homeopathy में दस कारगर होम्योपैथिक दवाएं। नंबर एक दवा साथियों जो pyorrhoea की Homeopathy में ठीक करने की है वह है मर्क्यूरियस सॉल्युबिलिस। मर्सॉल थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार उस स्थिति में आपके लिए बहुत कारगर दवा है pyorrhoea को ठीक करने में। जिस समय आपके दांतों में सूजन आ गई हो, लाली आ गई हो, मुंह से बदबू आ रही हो और थूक बहुत आ रहा हो और अक्सर मुंह में छाले भी हों। साथियों आपको लग रहा होगा लाइट थोड़े चेहरे पे कम हो गई है, अभी अभी लाइट चली गई है, इन्वर्टर से अब आ, हम लोग इस लाइट को देकर एक सिंगल लाइट से शूट कर रहे हैं। बहरहाल विषय चलता रहना चाहिए। बात हो रही है pyorrhoea की। pyorrhoea की साथियों नंबर एक दवा जो Homeopathy में ठीक करने की है वह है मर्क्यूरियस सॉल्युबिलिस। मर्सॉल थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार उस स्थिति में बहुत कारगर है जब आपके गम से ब्लीडिंग हो रही हो, मुंह में थोड़ा सा कॉपर ऐसा टेस्ट आ रहा हो, मेटालिक टेस्ट आ रहा हो, फ्रेश ब्लड आ रहा हो और वह रुक ना रहा हो। तो ऐसी स्थिति में Homeopathy में सबसे बेहतर दवा इस समस्या को ठीक करने की यानी pyorrhoea को है मर्सॉल। आप मर्सॉल थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार लेके pyorrhoea को ठीक करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। फिर साथियों एक स्थिति आती है कि इतनी ज़्यादा बदबू pyorrhoea से मुंह में है कि जो आप थूक निकल रहे हैं, सलाइवा का निकल रहे हैं, सॉलो कर रहे हैं, उस तक में बदबू है। तो अगर उस स्थिति की बदबू हो और कंडीशन हो तो उसको ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा बैप्टीसिया टिंक्टोरिया है। आप बैप्टीसिया थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें। आप देखेंगे कि जो मुंह में इतनी बदबू की सलाइवा तक जो लील रहे हैं, निगल रहे हैं, सॉलो कर रहे हैं, इंटेक अंदर कर रहे हैं, उसमें भी आपको दिक्कत होने लगती है। तो अगर यह कंडीशन आप में है तो इसकी ड्रग ऑफ the choice आपकी आ, आपकी जो है यह बैप्टीसिया है। बैप्टीसिया दवा आपको ठीक कर देगी। देखिए, हम लोग बात करते करते लाइट भी आ गई, शायद अब प्रॉपर लाइट आपको मिल रही होगी चेहरे पे। हालांकि मेरा ख्याल लाइट कम इम्पॉर्टेंट है और बात ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, रोशनी हो ना हो, बात साफ होनी चाहिए। तो Baptisia drug of the choice है आपको इस समस्या से निकालने के लिए। दूसरी साथियों एक स्थिति आती है पायरिया में कि जब आपने जैसे ही ब्रश करा आपके गम से ब्लीडिंग आने लगी और बदबू आने लगी। अगर यह कंडीशन हो तो इस कंडीशन को ठीक करने की होम्योपैथी में और पायरिया को ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत कारगर दवा है कार्बो वेजिटेबिलिस। कार्बो वेजिटेबिलिस यानी कार्बोवेज थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार हर उस स्थिति में स्थिति में कारगर है कारगर है जब आपके पायरिया हो और सुबह ब्रश करते हो तो खून आना शुरू हो जाता हो, तो Carbo veg drug of the choice है। यह आपके ब्लड को भी रोकेगी गम से आने से और आपके पायरिया को भी ठीक करेगी। फिर एक स्थिति आती है साथियों में कि मसूड़े मुलायम पड़ गए, मतलब मसूड़े दांतों को छोड़ने लगे, पायरिया इतना ज़्यादा हो गया कि मसूड़े दांतों को छोड़ने लगे। तो अगर यह स्थिति हो तो इसको ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है काली कार्बोनिकम। काली कार्ब थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार आप ले लें, आप देखेंगे कि आपके मसूड़ों टाइट होने लगे वापस दांतों में, आपका पायरिया ठीक होने लगा और ऑफेंसिवनेस भी आपके मसूड़ों की खत्म होने लगी। एक स्थिति साथियों आती है पायरिया में कि बहुत जल्दी जल्दी खून आने लगा, थोड़ा चीज़ छुई खून आने लगा, कुछ भी आपने करा खाया खून आने लगा। तो अगर यह इतनी ज़्यादा ब्लडी डिस्चार्ज की पायरिया में कंडीशन हो तो उसको ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत कारगर दवा है फॉस्फोरस। आप फॉस्फोरस वन एम की तीन खुराक पाँच पाँच मिनट के फासले पर वीकली ले सकते हैं। आप देखेंगे कि आपका मुंह से जो ब्लड आने की टेंडेंसी है पायरिया में वह रुक गई और आप ठीक हो गए। फॉस्फोरस के मरीज को ठंडी चीज़ें खाना ज़्यादा पसंद होता है। शाम को उसकी तकलीफ़ें करीब छः बजे बढ़ती हैं और उसके पूरे शरीर में जलन बनी रहती है, बर्निंग का एक एहसास बना रहता है। तो यह स्थिति अगर हो तो फॉस्फोरस आपका ड्रग ऑफ the choice है। फॉस्फोरस हेयर फॉल रोकने की भी बहुत अच्छी दवा है, बाल झड़ने से रोकने की भी नंबर एक दवा फॉस्फोरस। फिर एक स्थिति आती है साथियों की मसूड़े पूरी तरह पक गए। तो अगर यह स्थिति हो आपके कि मसूड़े पूरी तरह पक गए हों, सपुरेशन हो गया हो, पस फॉर्मेशन हो गया हो, तो उसको ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत कारगर दवा गन पाउडर है। आप gun powder three X power में एक एक टैबलेट दिन में तीन बार चार बार ले लें, फोर टाइम्स। आप देखेंगे कि आपको जो मसूड़ों का पकना है, सपुरेशन है, पस फॉर्मेशन है, वह रुक गया और आपके मसूड़े स्वस्थ होने लगे। फिर साथियों एक और बहुत अच्छी दवा है, कोई भी दांतों का दिक्कत हो उसको ठीक करने की, खास तौर से पायरिया की, और वह है कैल्केरिया रिनैलिस। आप calcarea renalis three X power में एक एक टैबलेट दिन में तीन बार ले लें अगर आपको पायरिया है। यह दवा आपको ओवरऑल आपके पूरे गम्स की कंडीशन को इम्प्रूव करके आपको ठीक कर देगी। फिर एक स्थिति आती है साथियों, आपके pyorrhoea है और आपका मसूड़े तक सूज गए, मसूड़े सूजे हुए हैं और आपके pyorrhoea है, तो उस सूजन को ख़त्म करने और pyorrhoea को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है लेकासिस। आप लेकासिस वन एम की तीन खुराक पाँच पाँच मिनट के फासले पर वीकली उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपके मसूड़े सूज गए हों, उनमें नीलापन आ गया हो, मुंह में कॉपर ऐसा आपके टेस्ट डेवलप हो रहा हो और रात में सोने के बाद आपकी तकलीफ़ें बढ़ रही हों, तो उन कंडीशंस की drug of the choice Lachesis है। यह दवा आपको तीन खुराक पाँच पाँच मिनट फासले पर वीकली लेने से निश्चित रूप से लाभ देगी। और ड्रग है मैजिकल ड्रग, इसको कहूँगा हेक्ला लावा। दांतों की कोई भी दिक्कत हो, आप Hekla lava three X power में एक एक टैबलेट दिन में चार बार ले लें, आप देखेंगे कि दांतों की कोई भी समस्या हो हेक्ला लावा उसको ठीक कर देती है। यह बहुत कारगर दवा है आपके दांतों के विषय में और दांतों के बेटर हेल्थ के लिए। ये साथियों कुछ दवाएं थीं pyorrhoea को ठीक करने के लिए। मैं कहूँगा आपसे कि कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब करे बिना ना लीजिएगा, क्योंकि हर दवा के अपने सिम्टम्स होते हैं, उसके अच्छाइयाँ होती हैं, उसकी बुराइयाँ भी होती हैं। अगर साथियों आपके मन में कोई क्वेश्चन अराइज हो रहा हो तो आप हमारे नोटिफिकेशन पैनल पर अपने क्वेश्चन को लिख के हमसे आप जवाब पा सकते हैं, या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर चौरानवे पंद्रह सात सौ छियासी तीन सौ अस्सी nine four seven nine four one five seven eight six three eight zero पर अपनी क्वेरी व्हाट्सएप करके रेलिवेंट सवालों का जवाब हमसे अपने फ़ोन पे प्राप्त कर सकते हैं। साथियों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करा है औरों से सब्सक्राइब कराते रहिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके सबसे पहले अपने चैनल के नए वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। एक बार साथियों फिर दांतों के आपकी हेल्थ बेहतर रहे इसके लिए यह प्रयास किया गया। आपका हमारा साथ देने के लिए, साथ रहने के लिए और बात को बढ़ाते रहने के लिए, निरंतर एक लय में बढ़ाते रहने के लिए, आगे तक पहुंचाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।